हेलो गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल the big bull 420 पर। आज हम बात करेंगे Candlestickpattern के बारे में। Candlestickpattern होता क्या है और हम इससे कैसे डेली प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। तो आप किसी भी स्कूल या कॉलेज में जाते हैं तो वहाँ आपको यह नहीं सिखाया जाता कि अपन पैसे कैसे कमाएँ, लेकिन एक्चुअल में हमको एट the end कमाना पैसा ही होता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि आप किसी भी एक सिंगल कैंडल की मदद से भी ट्रेड में प्रॉफिटेबल हो सकते हैं बड़ी आसानी से। आपको एक सिंगल कैंडल भी बता सकती है कि मार्केट कहाँ, मार्केट फॉल हो सकता है या क्या हो सकता है। आप सिर्फ एक सिंगल कैंडल की मदद से जान सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Single Candlestick Patterns जानने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि एक कैंडल भी क्या होती है। तो यह आपको मैं बिल्कुल एकदम बेसिक से बताऊंगा गाइस, और इससे इजी शायद ही आपको कोई बताएगा। मैं अपना 100% दूंगा, तो मेरे को पूरी उम्मीद है कि आप यह वीडियो अच्छे से समझेंगे और आप भी प्रॉफिटेबल हो पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो टोटल तीन टाइप्स के पैटर्न्स होते हैं, इनमें अलग-अलग पैटर्न्स होते हैं। जैसे कि एक तो सिर्फ एक सिंगल कैंडल से पैटर्न्स बनेंगे, एक किन्हीं दो कैंडल्स को मिलाकर कुछ पैटर्न्स बनेंगे, और एक होगा कि किन्हीं तीन कैंडल्स को मिलाकर कुछ pattern बनेंगे। उनसे हमें पता चलेगा कि मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे। ये हमारे इंडिकेटर्स होते हैं, ये हमें सिग्नल्स देते हैं कि हाँ मार्केट ऊपर जा सकता है या नीचे जा सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सिंगल कैंडलस्टिक के बारे में, और उससे पहले बात करेंगे Candlestickpattern के बारे में। इंट्रोडक्शन ऑफ Candlestickpatterns, कि Candlestickpattern होता क्या है। तो मैं आपको यह एक एग्जांपल के द्वारा समझाऊंगा कि Candlestickpattern होता क्या है। उससे पहले आपको मैं बता देता हूं कि एक कैंडल बेरिश बुलिश होती क्या है, सब कुछ मैं आपको क्लियर करूंगा। तो चलते हैं। तो यहाँ आपको स्क्रीन पर एक ग्रीन और एक रेड कलर की कैंडल दिख रही होगी और इनके ऊपर कुछ स्टिक जैसा कुछ दिख रहा होगा। तो यह जो स्टिक्स होती है इन्हें विक कहते हैं। ऊपर वाली को अपर विक, नीचे वाली को लोअर विक कहते हैं। ग्रीन कैंडल एक बुलिश कैंडल होती है जो मार्केट को नीचे से ऊपर जाते हुए को दर्शाती है, और रेड कैंडल एक बेरिश कैंडल होती है जो मार्केट को ऊपर से नीचे तक आने में, जो मार्केट को ऊपर से नीचे आते हुए दर्शाती है। ग्रीन कैंडल का ओपन नीचे और क्लोज ऊपर होता है, और रेड कैंडल का ओपन ऊपर और क्लोज नीचे होता है। ऑब्वियस बात है, जब नीचे से मार्केट ऊपर जाएगा तो नीचे ओपन होगी और ऊपर क्लोज होगी। उसी प्रकार जब ऊपर से मार्केट नीचे आएगा तो यह ओपन ऊपर होगी और क्लोज नीचे होगी। तो ग्रीन कैंडल को बेरिश कैंडल और रेड कैंडल को बुलिश कैंडल कहा जाता है। अब आपको मैं इन्हीं कैंडल को एक उदाहरण के द्वारा समझाने का प्रयास करता हूँ।
तो आपको स्क्रीन पर एक चार्ट जैसा कुछ दिख रहा होगा। यह एक्चुअल में एक लाइन चार्ट है, जो मान लीजिए यह एक डे फ्रेम पर बना है। यहाँ पर कोई स्टॉक है जिसका ओपन प्राइस किसी दिन का एक हज़ार रुपये, उसका पूरे दिन का लो साढ़े सात सौ, पूरे दिन का हाई पंद्रह सौ और उसकी क्लोजिंग साढ़े बारह सौ पर हुई है। तो यह उसका ओपन प्राइस, यह उसका लोअर प्राइस, यह उसका हाईएस्ट प्राइस और यह उसका क्लोजिंग प्राइस। अब इसी को हम कैंडल पर समझते हैं। तो यह एक इसी प्राइस को हम अगर किसी Candlestickpattern में डालकर समझें तो क्या होगा कि मार्केट एक हज़ार पर ओपन हुआ, साढ़े बारह सौ पर क्लोज हुआ, मतलब ढाई सौ रुपये वह प्रॉफिट में है, मतलब मार्केट ढाई सौ रुपये नीचे से ऊपर गया है। तो यहाँ एक ऑब्वियस बात है, ग्रीन कैंडल एक बुलिश कैंडल बनेगी। तो यह बुलिश कैंडल की ओपनिंग नीचे होती है, तो यह उसका ओपनिंग हज़ार रुपये, इसका लो गया साढ़े सात सौ रुपये, इसका हाई गया पंद्रह सौ रुपये और इसका क्लोज हुआ साढ़े बारह सौ रुपये। तो आई होप गाइस आपको यह वीडियो बड़ी आसानी से समझ में आ रही होगी। मैं जितना आसानी से हो सकता उतना आसानी से समझाने का प्रयास करूंगा। तो अब बात करते हैं एक सिंगल Candlestick Patterns के बारे में। यह तो एक नॉर्मल कैंडल थी जो आपने समझी कि एक्चुअल में Candlestickpattern होता क्या है। अब हम बात करेंगे सिंगल Candlestickpattern के बारे में। तो गाइस स्टार्ट करते हैं। और अगर आपने यह वीडियो यहाँ तक देखा है तो मैं समझता हूँ कि आपको एक्चुअल में कुछ सीखना है, आप सीखने आए हो तो प्लीज़ यह वीडियो पूरा देखना। मेरा वादा है आपसे, आप कुछ ना कुछ जरूर सीख के जाओगे। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं सिंगल Candlestick Patterns. तो आपको स्क्रीन पर लेफ्ट में एक ग्रीन कलर की कैंडल दिख रही होगी और राइट में एक रेड कलर की कैंडल दिख रही होगी। मेन pattern के बारे में बात करेंगे। तो आप बोलोगे गाइस कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक कैंडल बताई थी जो वह तो पूरी इतनी कैंडल थी, लेकिन यह कैंडल यह कैंडल तो उसकी आधी की आधी भी नहीं है, लेकिन इसकी स्टिक जरूर है। तो इस Candlestickpattern में होता क्या है कि जो उसकी बॉडी होती है उसकी स्टिक उस बॉडी से दो या तीन गुना बड़ी होती है। और हैंगिंग मैन, अच्छा इसका नाम हैमर क्यों और इसका नाम हैंगिंग मैन क्यों? तो गाइस यह एक्चुअल में यह जो कैंडल है यह बुलिश कैंडल है और बुलिश कैंडल्स या बुलिश Candlestick Patterns हमेशा किसी भी चार्ट के डाउन ट्रेंड पर बनते हैं।
और जो Candlestickpatterns होते हैं यह ट्रेंड को रिवर्सल करने का काम करते हैं। तो मान लीजिए हैमर किसी आ, किसी की स्टॉक के चार्ट में डाउन ट्रेंड में बनता है उसके बॉटम में, तो यहीं से ट्रेंड रिवर्सल होता है, रिवर्सल हो सकता है और मार्केट बूम। तो जो बेरिश पैटर्न्स होते हैं Candlestickpattern, वह मार्केट के टॉप पर बनते हैं। तो यहाँ तक आप समझ रहे होंगे कि जितने भी बुलिश Candlestickpatterns होते हैं वह मार्केट के बॉटम पर बनते हैं और जितने भी बेयरिश Candlestickpatterns होते हैं वह मार्केट के टॉप पर बनते हैं, तभी यह वर्क करते हैं। मान लीजिए यह हर कहीं बनने, मतलब यहाँ बन जाए, यहाँ बन जाए, तो यह उतने इफेक्टिव नहीं होते हैं। तो चलते हैं, इन्हें मैं आपको उदाहरण के द्वारा समझाता हूँ। सबसे पहले ये मिटा लेता हूँ। ही तो आप स्क्रीन पर एक चार्ट देख रहे हैं, इसमें एक डाउन ट्रेंड चल रहा है और यहाँ हमारा बुलिश हैमर बनता है और यहीं से ट्रेंड रिवर्सल होकर बूम अप ट्रेंड। तो यहाँ आप कैंडल का कलर लाल देखते हैं, तो इन जगहों पर ना कैंडल का कलर मैटर नहीं करता है, इन जगहों पर एक्चुअल में यह कैंडल बन कहाँ रही है यह मैटर करता है। आप जैसा कि देख सकते हैं डाउन ट्रेंड के बॉटम पर यह हमारा हैमर बना है और यहीं से मार्केट ऊपर। तो हमारी एंट्री कहाँ होगी? हमारी एंट्री इसकी अगली कैंडल पर, लेकिन वह अगली कैंडल की क्लोजिंग पर हमारी एंट्री होगी, लेकिन उसकी क्लोजिंग भी हमारे जो हैमर है इसकी ओपनिंग के ऊपर होनी चाहिए। तो हमारी यहाँ एंट्री होगी और हमारा स्टॉप लॉस होगा हमारे हैमर का लो, और हमारा टारगेट होगा समथिंग जहाँ से ट्रेंड चला है उतना। स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाइए और जैसे ही वापस से ट्रेंड रिवर्स हो आप अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए। सो आई होप गाइस आपको ये वीडियो बड़ी अच्छे से समझ में आ रही होगी। मैं जितना आसानी से समझा सकता हूँ उतनी आसानी से समझाने का प्रयास करूँगा ताकि आप यह सारी अपनी स्ट्रेटेजीज एग्जीक्यूट भी कर पाओ और प्रॉफिटेबल हो पाओ। तो अभी तक हमने बात की थी हैमर की, अब हम बात करेंगे हैंगिंग मैन की। तो एक्चुअल में हैंगिंग मैन क्या होता है कि यह आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रीन है। अब आप वापस कहेंगे कि ये तो रेड बनना चाहिए था, तो गाइस मैंने आपको पहले भी बताया कि इसमें कलर मैटर नहीं करता, इसमें पोजीशन मैटर करती है। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक अप ट्रेंड चला था और बेयरिश पैटर्न्स हमेशा अप ट्रेंड के टॉप पर बनते हैं। यहाँ ये pattern बना और मार्केट बूम। इसमें भी हमारी एंट्री जो रहेगी वह इसकी अगली कैंडल के आ, इसके अगली कैंडल के क्लोज पर हमारी एंट्री होगी और हमारा स्टॉप लॉस जो होगा वह हमारे हैंगिंग मैन जो कैंडल बनी है इसके टॉप पर हमारा स्टॉप लॉस होगा।
तो अब हम बात करते हैं अगले Candlestickpattern के बारे में। तो अब आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा इन्वर्टेड हैमर और शूटिंग स्टार। अगले कैंडलस्टिक हमारे यही है, हम इन्हीं पर बात करेंगे। तो मैं गाइस आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि आप बताइए मुझे यह inverted hammer, bullish inverted hammer कहाँ बनेगा, चार्ट के टॉप पे या चार्ट के बॉटम पर? तो आपने एकदम सही कहा है, यह हमारे चार्ट के बॉटम पर बनेगा और यहां से मार्केट ऊपर। और जो शूटिंग स्टार होगा यह हमारे चार्ट के टॉप पर बनेगा और वहां से मार्केट नीचे। इनमें भी कलर मैटर नहीं करते हैं ज्यादातर, इनकी पोजीशंस मैटर करती है। तो, तो यह मैं आपको उदाहरण द्वारा समझाता हूं। तो आपके स्क्रीन पर एक चार्ट दिख रहा होगा जिसमें यहाँ से एक डाउन ट्रेंड चलता है और यहाँ एक हेमर बनता है, इन्वर्टेड हैमर बनता है, लेकिन यह रेड कलर का है। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि इन चीजों में, इन Candlestickpatterns में कलर मैटर नहीं करता, इनकी पोजीशंस मैटर करती है। तो यहाँ एक हेम-, इन्वर्टेड हैमर बना और यहीं से मार्केट ऊपर ऊपर ऊपर। तो हमारी एंट्री कहाँ होगी? हमारी एंट्री इसकी जस्ट अगली कैंडल में होगी और वह कैंडल इस, उस कैंडल का क्लोज हमारे इन्वर्टेड हैमर की कैंडल की ओपन के ऊपर होना चाहिए। तो हमारी एंट्री इसके क्लोज पर होगी और इसके बाद हमारा और हमारा स्टॉप लॉस होगा इस हैमर का क्लोज, हमारा स्टॉप लॉस होगा इस हैमर का लास्ट पॉइंट, मतलब जो इसका सबसे लो है वो हमारा इसका स्टॉप लॉस होगा। तो यहाँ हमारा स्टॉप लॉस होगा, यहाँ हमारी एंट्री होगी और हमारा टारगेट, तो आप स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाइए और टारगेट वो प्रॉफिटेबल होते जाइए। वह, आ, एक सेकंड, तो आपको स्क्रीन पर उदाहरण दिख रहा है शूटिंग स्टार का। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक अप ट्रेंड चल रहा है और यहाँ हमारा शूटिंग स्टार बना और यहाँ से मार्केट बूम नीचे। तो इसमें हमारी एंट्री कहाँ होगी? हमारी एंट्री होगी जस्ट इसकी अगली कैंडल के ऊपर, लेकिन उससे पहले हमारा स्टॉप लॉस कहाँ होगा? तो हमारा स्टॉप लॉस होगा ये इस कैंडल का, अ, हाई, और इस कैंडल की क्लोजिंग के नीचे हमारी अगली कैंडल की क्लोजिंग होनी चाहिए। तो हमारी एंट्री होगी यहाँ पर और हमारा टारगेट उतना ही होगा जहां से ये ट्रेंड चला था, लेकिन हमें अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहना होगा। तो आई होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ रहा होगा। आप इस वीडियो से जरूर कुछ ना कुछ सीख रहे होंगे और अगर आप इस वीडियो से थोड़ा भी कुछ सीखते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब, शेयर और लाइक कमेंट कर दीजिएगा। अब हम बात करते हैं अगले Candlestickpattern.
तो अगला pattern है अपना ड्रैगन फ्लाई डोजी और ग्रेवस्टोन डोजी। आपने जरूर डोजी का नाम तो सुना ही होगा कि डोजी pattern क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि डोजी क्या होता है। तो इसके लिए तो में कोई बॉडी नहीं होती है। एक्चुअल में एक होता क्या है ना कि कोई स्टॉक है जिसका प्राइस सौ पर वह खुला है, उसका हाईएस्ट उसने दिन का 115 लगाया, उसका लो उसने पीछे से लगाया और वापस वहीं जाकर वो क्लोज हो गया, सौ पे ही जाके क्लोज हो गया। मतलब इसका ओपन और इसका क्लोज सेम होता है, वह डोजी कहलाता है। इसमें बायर्स और सेलर्स की काफी अच्छी लड़ाई चल रही होती है, लेकिन कोई रिजल्ट नहीं निकल रहा होता है, तो डोजी pattern बनता है। तो अब हम बात करते हैं ड्रैगन फ्लाई डोजी और ग्रेवस्टोन डोजी के बारे में। तो ड्रैगन फ्लाई डोजी ऑब्वियस बात है, वही आ, किसी भी अप ट्रेंड के, किसी भी डाउन ट्रेंड के बॉटम में जो अगर आपको ऐसी कैंडल मिलती है तो वह ड्रैगन फ्लाई डोजी कहलाती है। और किसी भी चार्ट के टॉप पर, किसी भी अप ट्रेंड के टॉप पर आपको अगर ऐसी कैंडल मिले तो वह ग्रेवस्टोन डोजी कहलाएगी। और इनके बाद भी वापस वही अपना जो ट्रेंड चल रहा होता है वह रिवर्सल हो जाता है। यह मैं आपको उदाहरण के द्वारा समझाता हूँ। तो हम बात करते हैं ड्रैगन फ्लाई डोजी की। तो यह जो आपको दिख रही है यहाँ एक डोजी कैंडल बन रही है और इसके बनने के बाद मार्केट अप ट्रेंड में ऊपर निकल जाता है। तो हमारी एंट्री इसके अगली कैंडल पर होगी और हमारा स्टॉप लॉस इस कैंडल का लो होगा। अब हम बात करते हैं ग्रेवस्टोन डोजी के बारे में। तो मैंने बताया था कि बेयरिश Candlestickpatterns हमेशा अप ट्रेंड के टॉप पर बने तो ही ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ एक ग्रेवस्टोन डोजी बनता दिखा और इसके बाद मार्केट बहुत नीचे गिरा। तो हमारी एंट्री इसकी अगली कैंडल के क्लोज पर हमारी इसकी एंट्री होगी और हमारा स्टॉप लॉस होगा, ये हमारा स्टॉप लॉस होगा। इस डोजी का जो हाई होगा ऊपर वो हमारा स्टॉप लॉस होगा। अब हम बात करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए अगले Candlestickpattern के बारे में, क्योंकि गाइस मुझे पता है कि यह वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है लेकिन काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो है। अगर आप इस वीडियो से कुछ भी सीख रहे हैं तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब और लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। तो बात करेंगे हम बुलिश स्पिनिंग टॉप और बेरिश स्पिनिंग टॉप के बारे में। तो एक्चुअल में इसका नाम बुलिश स्पिनिंग टॉप और बेरिश स्पिनिंग टॉप क्यों रखा है? तो जैपनीज आपने एक बचपन में जरूर लट्टू जरूर घुमाया होगा जो गोल गोल इधर उधर घूमता है, तो इसका नाम जैपनीज लोगों ने उसी के बेस पे रखा है कि यह इतना ऊपर गया, इतना ही नीचे गया और क्लोज यही हो गया। तो यह एक बुलिश कैंडल दिख रही है, तो इसका ओपन यहाँ हुआ होगा, इसने इतना लो दिया, इतना हाई दिया और क्लोज वापस यहीं हो गया।
तो गाइस मैंने आपको पहले भी बताया कि इन Candlestickpatterns में कलर मैटर नहीं करता है, इनकी पोजीशंस मैटर करती है। और अगर कोई बुलिश Candlestickpattern है तो वह अप ट्रेंड के बॉटम में बनेगा और यहाँ से ट्रेंड रिवर्सल होगा। और अगर कोई बेरिश स्पिनिंग टॉप कैंडल बना है तो यह डाउन सॉरी यह डाउन ट्रेंड के बॉटम में बनेगा और यह अप ट्रेंड के टॉप पर बनेगा। अब हम चलते हैं इन्हें उदाहरण के द्वारा समझते हैं। तो आपको एक ही चार्ट पर मैं बुलिश और बेरिश स्पिनिंग टॉप बताता हूँ। यहाँ एक बेरिश स्पिनिंग टॉप बन रहा है क्योंकि ट्रेंड डाउन ट्रेंड पर बॉटम पर यह बना है और इसके बाद मार्केट बूम। तो हम हमारी एंट्री यहाँ नहीं लेंगे, इसकी अगली कैंडल पे भी नहीं लेंगे, लेकिन हमारी एंट्री हम जब लेंगे जब यह इसके जो टॉप गया है इसकी विक, इसको हमारी कैंडल इंगल्फ कर ले, मतलब इस क्रॉस कर ले, इससे ऊपर निकल जाए, तब हमारी एंट्री होगी। तो हमारी एंट्री मान लीजिए इस कैंडल पर होती है, हमारा स्टॉप लॉस इस कैंडल का लो होगा और मार्केट बूम। और यहाँ आप देख सकते हैं बियरिश कैंडल बनती दिख रही है, बेयरिश स्पिनिंग टॉप बनता दिख रहा है। तो हमारी अगली कैंडल पर इसकी एंट्री होगी, हमारा स्टॉप लॉस होगा इसका लो और यहाँ से मार्केट नीचे। तो हम बात करते हैं अगले Candlestickpattern के बारे में, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, लेकिन गाइस मैं अभी भी आपको बता रहा हूँ यह काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, सो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो हमारी अगली कैंडल है बुलिश मारूबोजू और बेयरिश मारूबोजू। इस Candlestickpatterns में विग नहीं होती है, मोस्टली विग नहीं होती, लेकिन अगर विग हुई तो भी उससे इतनी कोई मतलब काफ़ी कम मात्रा में काफ़ी छोटी विग होती है। तो यह काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग pattern बताया जाता है, एक पूरे मार्केट का एक तरफा दबाव बताता है यह pattern. तो इसका प्रकार भी आपको मैं बताता हूँ। यह एक मारूबोजू फुल है जिसमें बिना स्टिक, जिसमें कोई स्टिक नहीं होती। मारूबोजू ओपन जिसमें इसके ओपन पर विग नहीं होती, लेकिन जो इसका लोएस्ट हाई रहता है उसके नीचे मार्केट क्लोज होता है। मान लीजिए यहाँ मार्केट ओपन हुआ, इसने इतना हाई लगाया लेकिन इसका क्लोज यही हुआ, इसका लो ही इसका ओपन होता है, वही सेम बेयरिश pattern में इसका ओपन ही इसका इसका एक्चुअल में जो स्टार्टअप पॉइंट है वही इसका हाई होता है और इसका लो इसके क्लोज के पहले होता है। मतलब इसने इतना हाई लगाया लेकिन इसका क्लोज यही है।
मारूबोजू क्लोज, तो यहाँ जो कैंडल ओपन होती है वह इतना नीचे जाती है डाउन, लेकिन इसका जो क्लोज होता है वही इसका लास्ट हाई भी होता है। वही सेम बीआरएस में भी यहाँ कैंडल की ओपनिंग होती है वह इतना ऊपर जाती और इस यहाँ ख़त्म होती है। जहाँ ये कैंडल का ख़त्म होता है वही इसका हाई भी होता है। तो इसको हम उदाहरण के द्वारा समझते हैं। मारूबोजू जो Candlestickpattern होता है ये काफ़ी स्ट्रोंग बताया जाता है कि इसके बाद लगभग 70 से 80% मार्केट में बद, बदलाव आता है, रिवर्स मार्केट रिवर्सल होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं काफ़ी स्ट्रोंग मारूबोजू कैंडल है, यह ओपन है। हम हमारी ट्रेड इसके अगली कैंडल में लेंगे और हमारी के, अगली कैंडल का क्लोज हमें ये देखना होगा कि इसकी जो हाईएस्ट था मारूबोजू कैंडल का उसके ऊपर हो और हमारे अगले कैंडल की क्लोज में हमारी एंट्री होगी। हमारा स्टॉप लॉस इसके नीचे जितना इसका लो है वह हमारा स्टॉप लॉस होगा। So guys, thanks for watching video, subscribe our channel और बहुत ही जल्दी आपको टू Candlestickpatterns वीडियो भी इसी चैनल पर मिल जाएगी। सो आई होप गाइस आपको मेरे साथ मजा आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में टू Candlestickpatterns के साथ।